Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. Finally SSC JE का जो admit card है वो लिंक जो जारी कर दिया गया, अधिकतर सब रीजन का जारी कर दिया गया, जैसे सेंट्रल रीजन का जारी कर दिया गया, ईस्टर्न रीजन का जारी कर दिया गया, बाकी और भी रीजन का बहुत ही जल्द जारी कर दिया जाएगा। आप लोग अपना रीजन वाइज चेक कर सकते हो। आज के इस वीडियो में आपको ईस्टर्न रीजन जो कि वेस्ट वेस्ट बंगाल हुआ, झारखंड हुआ और उड़ीसा वालों के लिए जो लिंक है वो जारी कर दिया गया। आप लोग स्टूडेंट लोग जाके आप लोग अपना admit card download कर लीजिए। आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूँ कि admit card कैसे download करना होगा और इसमें क्या क्या चीज़ आपको फॉलो करना होगा, क्या नहीं करना होगा, सब कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ओके। तो जैसे कि मैं admit card का जो लिंक है download करने के लिए वो वीडियो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप उसको क्लिक कर सकते हो। क्लिक करके जब आप देखोगे कि आपका एक वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब आप इस पर क्लिक करोगे ईस्टर्न रीजन में, तो देखिए यहाँ पे लिखा है download e admit card for junior engineer paper one, ठीक है। जब जब आप इस पर आप क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर ओपन कर सकते हो। तो आपका कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं अपना अगर रजिस्ट्रेशन नंबर अगर मैं डाल दूँ और यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कैप्चा क्या है, तो कैप्चा डालने के बाद तो यहाँ पे अगर नेक्स्ट वाला ऑप्शन में क्लिक करोगे, करने के बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको दिया जाएगा कि मतलब जब आप एग्ज़ाम के लिए जाओगे वैलिड आईडी प्रूफ ये सब आपको ले जाना होगा, ये सब आपका admit card में भी मेंशन रहेगा, उस ओके। तो आ, तो आप नीचे जब जाओगे तो यहाँ पे ओके का ऑप्शन रहेगा। ओके का ऑप्शन में जब आप जाओगे तो यहाँ पे आ, ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा, इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको बोला जाएगा कि click on roll number to download e admit card. ये जो आपका रोल नंबर इस पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो जब आप इस पर आप क्लिक करोगे तो कुछ निर्देशक जो है आपको पढ़ना होगा। एग्ज़ाम मतलब आप लोग को जो एग्ज़ाम है ये तो सीबीटी मोड में है, तो सीबीटी मोड में कैसा एग्ज़ाम होगा, कैसे जब आप एग्ज़ाम जब आप दोगे उसमें टाइमिंग दिखाया जाएगा, जब आप क्वेश्चन को नेक्स्ट करोगे या तो क्वेश्चन को अगर आप छोड़ते हो तो ये सब चीज़ आपको इसमें मेंशन किया जाएगा, तो आपको ये सब चीज़ जानना होगा, ठीक है। तो जब आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे, इंस्ट्रक्शंस वगैरह पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद जब आप इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे I read the instructions carefully में टिक करना होगा। करने के बाद download ई admit card में आपको download करना होगा, ठीक है। तो जब आप इस पर download करोगे तो आपका admit card जो वो download हो जाएगा। download हो जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा, जो कि आपका admit card ओपन हो जाएगा। admit card ओपन हो जाने के बाद जहां आप अपना टाइमिंग वगैरह देख सकते हो और लोकेशन देख सकते हो कि आपका कहाँ एग्ज़ाम मिला है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ इंटरफेस आपको दिखने को मिलेगा जहां date and time of examination, साथ ही साथ एग्जामिनेशन वेन्यू जो है रहेगा। जिनको भी टाटा मिला है, जो भी टाटा के स्टूडेंट्स है, जो जो भी जिन्होंने टाटा में अप्लाई किया है, तो उनका सबका ये एड्रेस रहेगा। सबके लिए ये एड्रेस जो है एग्जामिनेशन वेन्यू है, सबके लिए सेम रहेगा, ठीक है।
जो वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट है वो लोग भी ऐसे चेक कर सकता है, उड़ीसा वाले स्टूडेंट भी ऐसे ही चेक कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे ये सब क्वेश्चंस, ये सब सब्जेक्ट से रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछा जाएगा, जैसे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग हुआ 50 मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस का 50 मार्क्स और जनरल इंजीनियरिंग मैकेनिकल जो कि 100 मार्क्स का रहेगा, ठीक है। तो ये सब आपको जानना ज़रूरी है। और यहाँ पे ये भी बोला गया please click here to download instructions. यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस वगैरह सब कुछ दिया ही हुआ है नीचे। तो इंस्ट्रक्शंस में क्या क्या लिखा हुआ है एक बार जान लेना होगा कि बोला कि candidates are advised to reach the centre as per the time slot indicated against reporting and entry time in the admit card. मतलब जो रिपोर्टिंग टाइम है वो आपका टाइमिंग में घुसना होगा। जैसे यहाँ पे मेरा रिपोर्टिंग टाइम क्या था, मेरा रिपोर्टिंग टाइम है आपका ग्यारह पैंतालीस ए एम, तो मुझे ग्यारह पैंतालीस में जाना होगा। और भी जिनका भी रिपोर्टिंग टाइम जो भी मेंशन किया हो उसी टाइम के अकॉर्डिंग आपको जाना होगा, ठीक है। Students should note that no candidate will be allowed entry after the entry closing time. अगर गेट अगर टाइम के बाद अगर बंद हो जाता है उसके बाद आपको एंट्री करने का नहीं मिलेगा, ठीक है। Candidate should invariably bring the following at the time of reporting examination. क्या होगा, एडमिशन सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट लेना होगा, 2 copies of latest colour passport size photo आपको लेना होगा, at least 1 valid photo bearing identity proof लेना होगा ओरिजिनल, जो कि जैसे आपका पासपोर्ट हुआ या तो आधार कार्ड हुआ, ये सब आप ले सकते हो, है ना। Driving licence, service ID, PAN card, ये सब में से आप कोई भी एक ले सकते हो, ठीक है। Any other photo identity proof issued by central state government, कुछ भी आप ले सकते हो, ठीक है। If the photo identity card does not contain the complete data of, of birth and name, then the candidate must carry an additional original documents having the date of birth and name as print. D number में यही लिखा हुआ है कि अगर आपके पास admit card रहा जिसमें आपका फ़ोटो के साथ आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह मेंशन रहा तो वो भी आप ले सकते हो, अगर आधार कार्ड ये सब ना रहा तो, ठीक है। फिर उसमें आपको ये मतलब फेस मास्क, हैंड सैनिटाइज़र अपना ले सक ले जा सकते हो, ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हो, and print out of COVID nineteen self declaration form provided with the admission certificate. मतलब ये जो सर्टिफिकेट है नीचे एक डिक्लेरेशन फॉर्म दिया रहेगा कोविड का, तो ये वाला है ना घोषणा पत्र जो कि आपको ले जाना होगा साथ ही साथ, ठीक है। इसी प्रिंट में आपका दिया रहेगा, वो चीज़ आपको ले जाना होगा, इंग्लिश वाला या तो आप हिंदी वाला, दोनों में से आप ले जा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया रहेगा, ठीक है, ये आपको भरना होगा, ठीक है। और यहाँ पे no candidates will be allowed to leave the examination lab before the completion of examination time, वो तो आपको पता ही होगा, है ना। Candidate shall be permitted to appear in the exam only at the venue as specified by the admission certificate. मतलब जो सर्टिफिकेट में दिया हुआ उसी लोकेशन में ही आपको जाना होगा, ठीक है। ये सब चीज़ आपको मेंशन किया गया। प्रोहिबिटेड आइटम्स की बात की जाए, जैसे वॉचेस हुआ, books, pens, paper sheet, magazine, ये सब आपको ले जाना मना है, ठीक है। If any such item is found in the position of candidate in the examination lab, उसका एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है।
And candidate should avoid wearing like, uh, wearing items like nose pin, bracelet, earrings, charms, कड़ा, ये सब पहनना ज़रूरी नहीं है, मतलब एग्जाम के टाइम ये सब निकाल देना होगा, ठीक है। In case religion customs require candidate to wear specific attire, the frisking may take more time and therefore candidate should report at a venue of examination early. Okay, ये सब चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। Candidates are advised not to bring bags and prohibited items to the examination venue. Venue. In case they bring any such item, they would not have to make their own arrangements for safe custody of such items. The commission will not be liable to make any arrangement of safe custody of any such item. मतलब बोला यह कि अगर, अगर आप बैग वगैरह अगर लेके आते हो तो ये सब आपका खुद की जिम्मेदारी के अंदर ही रखना होगा, ठीक है। आ, ये सब आपका खुद की जिम्मेदारी के अंदर ही रखना होगा, नहीं तो ये सब मतलब, कॉलेज मतलब जो सेंटर है वो जिम्मेदारी नहीं लेंगे, ठीक है। ये सब चीज़ है जो आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। सेल्फ डिक्लेरेशन का भी यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, ओके। और यहाँ पे कुछ कुछ और भी चीज़ मेंशन किया हुआ, आप एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, अगर ज़्यादा पढ़ेंगे तो फिर आ, वीडियो जो है और लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको ले जाना ज़रूरी है, कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, जिसमें से आपका नाम, roll number, examination name, exam date, exam shift, exam venue name, signature of the candidate, ये सब आपको करवाना होगा, ठीक है। ये आपको ले जाना ही होगा, ओके। सो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.